जब मंडल कमीशन आया, सड़कों पर विरोध हुआ कि ओबीसी सारा हक खा जाएगा। महिलाएं नहीं थी क्या प्रोटेस्ट लीड करने में? डीयू में सड़कों पर जो आग लगा रहे थे कौन लोग थे, हमें याद नहीं है क्या? और दूसरा आप हमको बताइए, जो महिला एसी में चांदी की कटोरी में दूध भात खाते हुए पैदा हुई, वो बराबर वो क्या वो मंदिर में जाएंगे तो उनको ढकेल के बाहर निकाल दिया जाएगा?
सब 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 थोड़े ना खा रही हैं।
इस देश में मुख्यमंत्री भी हुए ना जीतन राम मांझी जी, जिनके बाहर निकलने के बाद मंदिर धोया गया था, कोविंद जी, बिना डेटा क्या पॉलिसी कैसे बना दीजिएगा? ये कोई मंदिर का घंटा ऐसे ही लगा दिए हैं। पॉलिसी बनेगा तब ना कि जब आंकड़े होंगे, देखेंगे किसके पास कितनी गरीबी है। अरे गलत है तो आप करा ना लीजिए, आपको कोई रोक के रखा है? पैर बांध दिए, आपका हाथ बांध दिए, मुंह बांध दिए, क्या किए हम? कुछ तो किए नहीं है। आप कराइए अपना जाति का जनगणना। लोहिया जी के कथन को हम सफल करेंगे, रानी बनाम मेहतरानी होगा। जब तक रानियां राज करती रहेंगे हम घर में बैठे रहेंगे क्या? हमको झोला सिर्फ ढोना नहीं है। तो उनको सामाजिक बहिष्कार का नहीं झेलना पड़ा ना, जो दलित की महिलाओं को आपको कुएं पर से ढकेल दिया गया। फूलन देवी का इतिहास किसी को नहीं है पता क्या?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार में जातीय जनगणना का जो आंकड़ा है वो सार्वजनिक हो गया। अब चर्चा ये है कि उसी आधार पे अब आरक्षण भी बढ़ाया जा सकता है। मेरे साथ आरजेडी के प्रवक्ता प्रियंका भारती, इनसे बात करेंगे। प्रियंका जी, बिहार में जातीय जनगणना हुई, डाटा सबके सामने है कि जाति की कितनी संख्या है। चर्चा यह है कि अब बिहार में आरक्षण का सीमा बढ़ाया जा सकता है, क्या होगा आगे?
हम्म, हम्म। देखिए, पहले तो कि जातिगत जनगणना के लिए कोई तैयार नहीं था पूरे देश में, भाजपा जैसी पार्टी तो कभी तैयार हो ही नहीं सकती है। इसका डिमांड उठाया था तेजस्वी जी ने विपक्ष में होते हुए और बोला था कि हम पटना से लेकर दिल्ली पैदल मार्च कर देंगे अगर जातिगत जनगणना नहीं हुआ। इस तरह से समा बांधे।
जी
पुराना डिमांड है हम लोग का, जगदेव बाबू का भी यही डिमांड था कि जातिगत जनगणना होना चाहिए, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। अभी भी हर जगह ये नारा गूंज रहा है।
जी।
फिर फिर नीतीश बाबू हमारे साथ आए, नीतीश जी हमारे साथ आए और उसके बाद भाजपा भी घुटने टेक दी बिहार में। उनको समझ नहीं आ रहा था हम क्या करें, वोट कहीं टूट ना जाए, खाली ओबीसी ओबीसी के नाम पे भुंजाते हैं और ओबीसी को देते हैं ठेंगा। तो इसीलिए उस समय जाति का जनगणना हुआ। अभी भी आप देख लीजिए आंकड़े आ गए हैं, ये लोग हर जगह गाल बजा रहे हैं, आंकड़ा गलत है, आंकड़ा गलत है।
जी।
अरे गलत है तो आप करा ना लीजिए, आपको कोई रोक के रखा है? पैर बांध दिए, आपका हाथ बांध दिए, मुंह बांध दिए, क्या किए हम? कुछ तो किए नहीं है। आप कराइए अपना जाति का जनगणना। जातिगत जनगणना के आंकड़े हमें किस लिए चाहिए थे? आवाम को, गरीबों को ये समझने की ज़रूरत है। जब भी कोर्ट में मामला जाता था आरक्षण को बढ़ाने का, घटाने का, जो भी मामला जाता था, सीधे जज बोलते थे।
तो गरीबों के लिए हुआ है कि अपना जाति वोट बैंक को साधने के लिए हुआ है?
आपको क्या लगता है इस देश में गरीब कौन है? गरीब जाति से नहीं होती है क्या? जाति से ही जुड़ी होती है गरीबी। आप देख लीजिए 56% दलितों के पास में दो पहिया वाहन नहीं है, 48% के पास में घर नहीं है, तो ये कौन लोग हैं? जाति से ही गरीबी जुड़ी हुई थी। अभी मैंने एक अपना पेपर प्रेजेंट किया था।
गरीब तो भूमिहार ब्राह्मण में भी आज के समय राजपूत में भी हैं सभी।
गरीब में है गरीब, हम कैसे कह रहे हैं, हम कहाँ कह रहे हैं कि उनमें भी गरीबी नहीं है? गरीबी है, लेकिन क्या उसमें सामाजिक विषमता है उनमें? क्या वो मंदिर में जाएंगे तो उनको ढकेल के बाहर निकाल दिया जाएगा? इस देश में मुख्यमंत्री भी हुए ना जीतन राम मांझी जी, जिनके बाहर निकलने के बाद मंदिर धोया गया था, कोविंद जी। अभी देख लीजिए आप, भाजपा जो कहती है कि हम महिलाओं को प्रतिनिधित्व दे रहे हैं, हम महिलाओं के लिए ये ये कर रहे हैं, उनमें देखिए हमारी प्रेसिडेंट को बुलाया तक नहीं गया जब पार्लियामेंट बना।
जी।
क्यों? विधवा है महिला इसीलिए, आदिवासी तबके से आती हैं इसीलिए। ये आपकी मनुस्मृति सोच जो है आपका वो दर्शाता है। बिहार में जातिगत जनगणना हो चुकी है और डेटा और आंकड़े सबके सामने, और ये है साइंटिफिक डेटा।
जी।
साइंटिफिक डेटा को न कोर्ट झुठलाएगी, न सरकार झुठलाएगी, न कोई झुठला सकती उसको एक्सेप्ट कोर्ट ने भी कहा ना ये डेटा हमारे पास आएगा तो अब इसके ऊपर कोई नई पॉलिसी बनेगी। बिना डेटा के पॉलिसी कैसे बना दीजिएगा? ये कोई मंदिर का घंटा ऐसे ही लगा दिए हैं। पॉलिसी बनेगा तब ना कि जब आंकड़े होंगे, देखेंगे किसके पास कितनी गरीबी है, किसके पास घर नहीं है, किसका बच्चा पढ़ नहीं रहा है।
लेकिन तैंतीस साल से तैंतीस साल से लालू यादव, राबड़ी देवी मुख्यमंत्री और नीतीश कुमार के सरकार हैं, तैंतीस साल में आप लोग कुछ नहीं किए।
कैसे हम लोग नहीं किया? आप देख रहे हैं भाजपा नहीं था क्या उस समय में? भाजपा कभी कुछ कर पाया? हर जगह तो ये लोग जितना भी चाहे सेंटर में ये लोग का सरकार रहा, ये रहा, क्या कहते हैं हम ओबीसी को रिप्रेजेंटेशन दिए, वो नब्बे का दशक ही था जिस समय में लालू जी के काल में, जिस उस समय उससे पहले कर्पूरी जी के काल में स्वर मिलना शुरू हुआ।
जी।
जो तवा का रोटी था ना, लालू जी के भाषा में कहें, वो पलट गया। जो जातिवाद का पिरामिड था जाति का, जिसके जिसके ऊपर समाज बसा हुआ है, उसको पलट दिया गया। तो उस समय में क्या हुआ कि हमें आवाज़ मिली। आवाज़ ऐसी मिली कि आज तक भाजपा ओबीसी को रिप्रेजेंटे रिप्रेजेंटेशन देने को मजबूर हो गई है। पहले कहाँ कोई पूछता था इन्हें? कोई पूछता था? आप ही हमको बताइए, कहीं कोई पूछता ओबीसी का, एससी एसटी का? लेकिन वो पलटा गया। तो ये किसके शासनकाल में हुआ? क्रिस्टोफर जेफर लोट इस नब्बे के दशक को, ये बहुत बड़े फिलोसोफर है, राइटर है, स्कॉलर है, इन्होंने कहा कि नब्बे दशक का मूक क्रांति का दौर है, मतलब साइलेंट रिवोल्यूशन, साइलेंट तौर पर क्रांति हुई, सामाजिक ढांचे में बदलाव हुआ।
जी।
ये बदलाव आपको, आप इसको डेवलपमेंट नहीं मानते? आपके लिए डेवलपमेंट खाली रोड पुल पुलिया है क्या? ये डेवलपमेंट नहीं है कि जो गरीब बोल नहीं सकता था, माथा पर जूता रखने को मजबूर होता था, आज वो आपके आंखें में आंखें डाल के बोला कि नहीं साहब हम भी बराबर हैं।
लेकिन अब बिहार में अब जो आरक्षण का सीमा है उसे बढ़ाया जाएगा।
क्यों नहीं बढ़ाया जा सकता? अभी तमिलनाडु में देखिए आप, आरक्षण बढ़ा हुआ नहीं है क्या? ओबीसी के लिए आरक्षण बढ़ा हुआ नहीं है क्या? जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी के अधूरे सपने को पूरा करने निकले हैं तेजस्वी जी, और यही होगा। और दोनों मिल करके, दोनों मिल करके, अकेले कैसे होगा?
Tejashwi yadav या नीतीश कुमार?
जब तक हमारा, हम वहाँ से भी मैसेज देना है ना कि हम एकजुट हैं, हमको कोई तोड़ नहीं सकता है। कास्ट के नाम पे, क्रीड के नाम पे, कलर के नाम पे कोई नहीं तोड़ सकता है। कितना भी कोशिश कर ले भाजपा, महागठबंधन टूटने वाली नहीं है।
लेकिन अब जो आरक्षण की सीमा की जो बात चल रही है कि बढ़ाया जाएगा, BJP आक्रामक नजर आ रही है। वो करे कि ये ओबीसी के लिए क्या करेंगे, हमारे पास तो प्रधानमंत्री ही उसी समाज का है।
देखिए, हम तो ये कहना चाहेंगे, क्योंकि हम एक महिला हैं तो हम महिला के तौर पर भी बात करेंगे। ओबीसी समाज के एक ओबीसी महिला के कोख से जन्म लेते हुए भी प्रधानमंत्री ने ओबीसी को धोखा दिया। हम यहाँ से ये बात कह रहे हैं क्योंकि महिला Reservation का जो बिल आया उसमें उन्होंने क्या कहा, सभी महिलाओं को हम महिलाओं को हम Reservation दे रहे हैं जो किसी सरकार ने नहीं किया। अरे दीजिए आप रिप्रेजेंटेशन, हम कोई मना कर रहे हैं आपको रिप्रेजेंटेशन देने से, आप पचास दीजिए, आधी आबादी है पचास दीजिए आप, लेकिन उसमें आप कोटा विद इन कोटा से दीजिए, यही हमारा पुराना मांग रहा है। आप बताइए, सवर्ण महिलाएं और बहुजन महिलाएं बराबर हो गई हैं क्या? बहुजन महिलाएं बहुजन महिलाएं तो जेंडर के नाम पर जो सहती हैं सहती हैं, जातिवाद भी सहती हैं, दोनों तरफ से मारी गई वो।
नहीं हुई है बराबर।
और दूसरा आप हमको बताइए, जो महिला एसी में चांदी की कटोरी में दूध भात खाते हुए पैदा हुई, वो बराबर, वो तो उनको सामाजिक बहिष्कार का नहीं झेलना पड़ा ना, जो दलित की महिलाओं को आपको कुएं पर से ढकेल दिया गया।
सब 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 थोड़े ना खा रही हैं।
फूलन देवी का इतिहास किसी को नहीं है पता क्या? भगवती देवी का इतिहास नहीं पता है, समता देवी का नहीं पता है, हमें सभी का पता है। आप बताइए, उनका वो महिलाएं इन महिलाओं का बराबरी करेंगी जो फूल बेच रही हैं, जो माला बिन रही हैं, जो कच-, कचरा ढो रही हैं, जो सब्जी बेच रही हैं, जो फल बेच रही हैं, जो दूध धो रही हैं, जो गोईठा ठोक रही हैं, जो झाड़ू बार रही हैं, रोड साफ कर रही हैं, नाले साफ कर रही हैं, उनका बराबरी करेंगे आप?
तो गोईठा तो फॉरवर्ड में भी लोग ठोक रही हैं।
हम बोल क्या रहे हैं, उनको सामाजिक बहिष्कार नहीं झेलना पड़ा ना जो ये महिलाएं झेल रही हैं। और गोईठा कि, किनकी महिलाएं ज़्यादा ठोक रही हैं, कौन यूनिवर्सिटी तक ज़्यादा पहुंच रही हैं? हम यूनिवर्सिटी में है ना, यहाँ आंकड़ा हम नहीं देखेंगे कौन महिलाएं यहाँ पे ज़्यादा पहुंची हुई हैं। और अभी भी ओबीसी एससी एसटी महिलाओं का क्या रिप्रेजेंटेशन है। आज भी पायल तडवी, आज भी एक डॉक्टर फांसी लगाने को क्यों मजबूर होती है? उसको जातिगत द्वेष झेलना पड़ता है इसलिए। तो समाज में तो ये विषमताएं हैं, इन्हीं विषमताओं को दूर करने के लिए जातिगत जनगणना हुई। आखिर किसी को क्या दिक्कत हो सकता है? हमने मंडल कमीशन के दौर में भी देखा, जब मंडल कमीशन आया सड़कों पर विरोध हुआ कि ओबीसी सारा हक खा जाएगा। महिलाएं नहीं थी क्या प्रोटेस्ट लीड करने में? डीयू में सड़कों पर जो आग लगा रहे थे कौन लोग थे, हमें याद नहीं है क्या? आप अब हमारा हक मारी के लिए आग लगा सकती हैं, ये सब कर सकती हैं, हम तो कम से कम बोलेंगे ज़रूर कि हमें हमारा हक दे दो, लड़ना होगा लड़ेंगे।
BJP कह रही कि ये जो मंडल 2.0 जो लाया गया है ये सफल नहीं होगा।
ये मंडल 2.0 है तो है ही, हम कह रहे हैं आपका महिला आरक्षण E W S point two है। आप खुश करने के चक्कर में ये कर रहे हैं ताकि खाली राजघराने की महिलाएं जिनके जिनके बाप दादा सब लोग राजनीति से जुड़े हैं, खाली रानियां लोग वहाँ पे राज करेंगी। लोहिया जी के कथन को हम सफल करेंगे, रानी बनाम मेहतरानी होगा। जब तक रानियां राज करती रहेंगे हम घर में बैठे रहेंगे क्या? हमको झोला सिर्फ ढोना नहीं है, हमको भी अपना हक चाहिए और इसके लिए जहाँ तक लड़ना होगा हम लड़ेंगे।
चलिए, शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया।